नेक्स्ट क्वेश्चन है 28 square plus 25 into fourteen minus two twenty four is question mark multiply by thirteen. अब देखिए इसको कैसे करना है। सबसे पहले तो आपको क्या बताया गया था कि ब्रैकेट्स वाले ऑपरेशन होते हैं, तो इसको कर ले तो 28 का स्क्वायर प्लस 25 इंटू फोर्टीन, ठीक है। इसको कैसे करना है, इसके दो मेथड जैसे भी आपको इजी लगे। 25 फोर जा 100 0 10 कैरी फॉरवर्ड हो गया, 25 वन जा 25 और 10 35 हो गया। ये ब्रैकेट मेरा डिसॉल्व हो गया। इसके बाद ये ब्रैकेट है minus two twenty four is equal to question mark multiply by thirteen. अब 28 का स्क्वायर आपको बताया था कैसे निकालना है, 28 का स्क्वायर, वैसे तो 28 का स्क्वायर स्क्वायर जो है वो आपको याद होना चाहिए, 30 तक के स्क्वायर आपको याद होने चाहिए, बट अगर आपको नहीं भी है तब भी आप इसको इजीली कर सकते हैं। कैसे आपको बताया था कि 28 जो है कितना कम है 30, इसका 30 रेफरेंस ले, लेता हूं, तो 30 से दो कम है, दो और कम कर लूंगा, 28 इंटू थर्टी, तीस का रेफरेंस था, प्लस कर लूंगा 2 जो था उसका स्क्वायर कितना हो गया, ट्वेंटी सिक्स थ्री जा seventy eight, seven eighty plus four seven eighty four आ गया, सेवन एट्टी फोर क्या आ गया, स्क्वायर आ गया, ठीक है। सेवन एट्टी फोर स्क्वायर आ गया ट्वेंटी एट का, प्लस इसमें साढ़े तीन सौ ऐड करने के बाद माइनस दो सौ चौबीस करना है, ये आ जाएगी बराबर वैल्यू क्वेश्चन मार्क ओनली तेरह के। इसको जब ऐड करूंगा तो चार का चार आ गया, आठ पांच तेरह आ गया, सात तीन दस ग्यारह सौ चौंतीस माइनस दो सौ चौबीस जब करूंगा is equal to question mark multiply by thirteen आ गया, इससे इसको माइनस करूंगा तो नौ सौ दस आ गया, नौ सौ दस तेरह जो है वो डिवाइड डिवीजन में लेके आता हूं, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या आ जाएगी यहां से थर्टीन सेवन नाइनटी वन सेवेंटी जो वैल्यू आ जाएगी वो क्वेश्चन मार्क की आ जाएगी, option B is the right answer. ठीक है, बहुत ही इजी स्टेप्स हैं, कुछ नहीं आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है, कैलकुलेशंस करनी है, और कैलकुलेशंस आप तभी फास्ट कर पाएंगे जब आप प्रैक्टिस करेंगे। तो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए आप प्री से लेकर मेंस तक के। Okay, simplification question pre clerk pre PO pre और uh, uh, जो क्लर्क मेंस है, ओएस मेंस, ओए मेंस, यहाँ तक देखे जाते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, प्रैक्टिस करनी, जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस करने के लिए आप जाइए मिनी मॉक्स दीजिए, टॉपिक वाइज क्विजेस दीजिए, जो भी आप मॉक टेस्ट लगाएंगे एग्जाम से पहले उनमें प्रैक्टिस कीजिए, तो उससे क्या होगा आपका कॉन्फिडेंस जो बूस्ट होगा, and then you can solve बहुत सारे क्वेश्चन जो है आप इजीली आप कर लेंगे। You can solve number maximum number of question with minimum time. Okay.